दोस्तों, करंट अफेयर्स मजबूत करने के उद्देश्य से जहां एक तरफ आप समाचार पत्र पढ़ते हैं या फिर टीवी चैनल्स देखते हैं या फिर अन्य किसी तरीके से न्यूज़ सुनते हैं, और यदि आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तब फिर आप मंथली मैगज़ीन की तरफ जाते हैं, और यदि मंथली मैगज़ीन भी नहीं पढ़ पाते तब आप फिर वार्षिक अंक की तरफ जाते हैं। तो इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए हमने ये सोचा है कि डे बाय डे आप करंट जो है करते रहें। और आप जैसा कि जानते हैं कि आप समाचार या खबरें कहीं से भी देखें, लेकिन परीक्षा की दृष्टि से यदि हम बात करें तो प्रत्येक दिन एक या दो खबरें या या फिर अधिकतम तीन चार खबरों से अधिक ऐसी कोई खबर नहीं होती जो परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट होती है। तो हमारा उद्देश्य इस इन वीडियो के माध्यम से सिर्फ उन्हीं खबरों पर चर्चा करना है जिनका संबंध परीक्षाओं से है, मतलब परीक्षाओं में जिनको पूछा जा सकता है। अन्य जो खबरें काम की नहीं हैं उन पर हमको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना, ना ही उन पर हमें डिस्कस करना है। तो आइए आज देखें कि आज कौन सी चीज़ें हैं जो एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। तो सबसे पहली बात जो है इस समय चर्चा चल रही है ई रूपी योजना, ई रूपी प्लान। तो प्रधानमंत्री जी ने डिजिटल भुगतान के लिए जो ई रूपी लॉन्च किया है इस पर चर्चा करेंगे। ये पता होना चाहिए कि ये पूर्णतः जो है टारगेटेड है, पारदर्शी है और समुचित भुगतान में सहायक प्लान है। इसके बारे में डिटेल्ड जानकारी देखेंगे हम। फिर दूसरा है पेगासस जासूसी और कृषि कानूनों को लेकर आज भी जो है हंगामा होता रहा। तो पेगासस जासूसी पे हमने अपने पहले वीडियो पे ही डिटेल में चर्चा कर लिया, उसकी लिंक मैं इसमें दे दूंगा, आप वहां जाकर देख सकते हैं। इसके बाद बात आती है कि इस समय जैसे पंद्रह अगस्त आने वाला है बहुत जल्दी, स्वतंत्रता दिवस, तो इस वर्ष आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम मनाया जा रहा है। तो आज़ादी के अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत संस्कृति मंत्रालय ने कई कार्यक्रम शुरू किए हैं, उन पे थोड़ा सा चर्चा करेंगे। और फिर टोक्यो ओलंपिक में जो महत्वपूर्ण जो चाहे वो खिलाड़ियों से संबंधित हों, चाहे महत्वपूर्ण जो हैं खेल प्रतियोगिताएं हैं जो जीत चुके हैं, जिन जिनके जीतने की संभावना है, उस पर चर्चा होगी। तो सबसे पहले हम देखें कि प्रधानमंत्री जी ने डिजिटल भुगतान के लिए कैशलेस और स्पर्शलेस ये व्यवस्था की है ई रूपी। इसको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शुरुआत की है और इसका मुख्य उद्देश्य, ई रूपी जो है इसका मुख्य उद्देश्य है किसी व्यक्ति के लिए विशिष्ट उद्देश्य से संबंधित डिजिटल भुगतान व्यवस्था। मतलब पर्सन टू हाई है, लेकिन ये पर्पज किसी विशिष्ट उद्देश्य की पूर्ति भी करेगा। और कैसे होगा, क्यूआर कोड या फिर एसएमएस के माध्यम से ई वाउचर प्राप्त होगा जो लाभार्थी के मोबाइल में जाएगा। इसको हम डिटेल में देखेंगे ताकि ताकि ई रूपी की समस्त बातें बातें जो हैं आप क्लियर कर सकें जो एग्जाम में पूछी जाती हैं।
देश जो है डिजिटल शासन और ई रूपी को एक नया आयाम दे रहा है, जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र हो रहा है हमारे देश में। हमारे देश में देखिए केंद्र सरकार द्वारा ही 300 से ज़्यादा योजनाएँ चल रही हैं जो कि व्यक्तियों के खाते में डायरेक्ट जा रही हैं। आज केंद्र सरकार 300 से ज़्यादा योजनाओं का लाभ डीबीटी मतलब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के माध्यम से लोगों को पहुंचा रहा है। और इस डीबीटी के तहत लगभग 90 करोड़ देशवासी किसी न किसी रूप में इस, इसका लाभ ले रहे हैं, चाहे वो राशन कार्ड के माध्यम से हो, चाहे एलपीजी के माध्यम से हो, चाहे स्कॉलरशिप हो विद्यार्थियों को, चाहे वो पेंशन हो, चाहे वो मजदूरी हो, चाहे वो घर बनाने के लिए मदद हो, ये सारे लाभ डीबीटी के माध्यम से मिल रहे हैं। इसी तरीके से कुछ हम अन्य योजनाओं की चर्चा भी कर सकते हैं, जैसे पीएम किसान सम्मान निधि है, राज्यों में सीएम किसान सम्मान निधि है। ये समस्त चीज़ें डीबीटी के माध्यम से की जा रही हैं। ये डीबीटी का जो उद्देश्य था डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, कि किसी बीच में जो है पैसे का लीकेज ना हो, बल्कि लाभ जो है उसी व्यक्ति को मिले जिसको मिलना चाहिए। तो ये पर्सन ओरिएंटेड कार्यक्रम था डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र। अब जो ई रूपी है वो उससे एक कदम आगे है। अब अब, अब आप कहेंगे कि उसी व्यक्ति को लाभ तो डीबीटी के तहत भी मिल रहा था, फिर ई रूपी से और क्या फ़ायदा होगा? तो ई रूपी एक उसमें अमेंडमेंट है, एक सुधार है। कैसे सुधार है? उस ये सुधार ऐसे समय में जो है किया जा रहा है जब देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने वाला है। ठीक है, पचहत्तर वर्ष अमृत महोत्सव क्यों मना रहे हैं? आज़ादी के पचहत्तर वर्ष पूरे होने पे। अब एक क्या सुधार है ई रूपी में डीबीटी से? तो ई रूपी में जो वाउचर होगा, ई वाउचर, उसका उद्देश्य ये होगा कि जो पैसा मिलेगा वो उसी उद्देश्य में खर्च किया जाए जिस व्यक्ति को दिया जा रहा है, जिस उद्देश्य के लिए दिया दिया जा रहा है। जिस व्यक्ति को पैसा जिस उद्देश्य के लिए दिया जा रहा है वो उसमें ही खर्च हो, किसी अन्य रूप में वो खर्च ना हो। मतलब ई रूपी एक तरह से पर्सन के साथ साथ पर्पज स्पेसिफिक भी है, जिसका मतलब कोई मदद या कोई जो बेनिफिट दी जा रही है वो उसी में प्रयोग हो जिसके लिए दी जा रही है, ये सुनिश्चित करेगा ई रूपी। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यदि सरकार किताबों के लिए पैसा भेज रही है तो ई रूपी सुनिश्चित करेगा किताबें ही खरीदी जाएं। अगर यूनिफॉर्म के लिए पैसा दिया जा रहा है तो यूनिफॉर्म ही खरीदा जाए। यदि सब्सिडी खाद्य के लिए दी जा रही है, खाद्य मदद के लिए, तो खाद्य में खर्च हो। गर्भवती महिलाओं के लिए यदि कैश जो दिया जा रहा है पोषण आहार की खरीदी के लिए दिया जा रहा है तो उसका इस्तेमाल भी उसी रूप में हो। ये किसके माध्यम से हो पाएगा? ई रूपी के माध्यम से। मतलब यहाँ पर्सन के साथ पर्पज भी सॉल्व होगा। ये है ई रूपी के बारे में संक्षिप्त जानकारी। कोरोना का जो है दौर दोबारा थोड़ा थोड़ा दिखाई देने लगा है। केरल में मामले बढ़ रहे हैं, इसलिए ढिलाई नहीं करना है सभी को। दो गज की दूरी और मास्क है ज़रूरी, ये चीज़ें याद रखना है। अब जो बीच की जो चीज़ें हम आगे बढ़ रहे हैं मुझे काम की नहीं लगी है। जैसे महाराष्ट्र में जीका वायरस की स्थिति थोड़ा बढ़ती जा रही है, वहाँ कुछ मामले दिखे हैं, ऐसा है। तो फिर आपको जो पेगासस जासूसी मामला उस पर डिस्कशन पहले ही हमने कर कर लिया है। और जो अभी ये भी चर्चा हुई कि जो आज़ादी का अमृत महोत्सव है पचहत्तर वर्ष पूरे होने पे है, ये आपको याद रखना है, बस इत, इतना पर्याप्त है। टोक्यो ओलंपिक में देखें तो आपको पता ही है कि मीराबाई चानू ने जो सिल्वर पदक पदक जीता है, पीवी सिंधु ने ब्रॉन्ज जीता है, ये तो पता है। इसके अलावा हॉकी में बहुत अच्छी चीज़ हुई है। महिला हॉकी, भारत दोनों चीज़ें, भारत में महिला हॉकी टीम और पुरुष हॉकी टीम, ये दोनों ही टीमें जो हैं सेमीफाइनल में पहुंच गई हैं। ये काफ़ी बड़ी उपलब्धि है। अब देखिए आगे क्या होता है। हाँ, डे बाय डे जैसा रिजल्ट्स आएंगे हम उस पर डिस्कशन करेंगे। उम्मीद पॉजिटिव रखें कि हो सकता है इस बार गोल्ड मिल जाए। तो महिला हॉकी टीम और पुरुष हॉकी टीम, ये दोनों ही टीमें सेमीफाइनल में पहुंच चुकी हैं। अब कुछ नाम खिलाड़ियों के जो आपको याद रखना चाहिए, क्योंकि एग्जाम से मैं कई बार ये जस्ट मतलब जस्ट ये भर पूछ लेता है कि कमलजीत कौर किस खेल से संबंधित हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि कमलजीत कौर डिस्कस थ्रो से संबंधित हैं, चक, चक्का फेंक से संबंधित हैं। इसी तरीके से कुछ और खिलाड़ी जैसे फवाद मिर्जा, फवाद मिर्जा कौन है? घुड़सवार हैं। ऐसी निशानेबाजों में नाम देखें, जैसे महिला निशानेबाजों में हमने देखा था मनु भाकर, इसी तरीके से पुरुष निशानेबाज ईश्वर प्रताप सिंह, संजीव राजपूत, ये निशानेबाज हैं। दुती चंद, दुती चंद कौन है? महिलाओं की 200 मीटर रेस करती है, एथलीट है। तो ये चीज़ें हैं डे बाय डे की न्यूज़। और जब आप डे बाय डे की न्यूज़ सुनते हैं तो आपको क्या होता है, धीरे धीरे जो डेटा है वो माइंड में फीड होता जाता है। तो आपको फिर जब एनुअल बेसिस पे या मंथली बेसिस पे जब आप पढ़ेंगे, मंथली मैगजीन पढ़ेंगे, तो आपका रिवीजन बहुत स्पीडली होगा। और जब वार्षिकांक देखेंगे तब भी आप बहुत जल्दी रिवीजन कर सकते हैं, क्योंकि आपने डे बाय डे की न्यूज़ सुना हुआ होता है। धन्यवाद।